नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। क्या विवाह से पूर्व शारीरिक संबंध बनाना पाप है? यदि किसी व्यक्ति ने विवाह से पूर्व शारीरिक संबंध बनाया हुआ है तो उसे पत्नी से संबंध बनाने से पूर्व क्या करना चाहिए? इस विषय में हमारे प्राचीन ग्रंथों में महत्वपूर्ण बातें लिखी गई है। Skand Puran में एक पतिव्रता पत्नी और पुरुषों के कर्तव्य के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। एक गृहस्थ पुरुष को विवाह के पश्चात कौन से नियमों का पालन करना चाहिए और एक पतिव्रता स्त्री को घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए और वैवाहिक जीवन को सुखकर बनाने के लिए क्या करना चाहिए, इस विषय में जानकारी प्राप्त होती है। Skand Puran के अनुसार जो स्त्री पतिव्रता हो वह अरुंधति, सावित्री, अनुसुया, शांडिली, सती, शतरूपा, सुनीति और स्वाहा के समान होती है। जो स्त्री अपने मन में पति के अलावा किसी अन्य पुरुष का विचार भी नहीं करती, वही पतिव्रता होती है। जो स्त्री अपने पति की लंबी आयु हेतु विविध प्रकार के व्रत और उपवास करती है, वही स्त्री पतिव्रता है। जो स्त्री कभी अपने पति को अपशब्द नहीं कहती, जो पति पर क्रोध नहीं करती, जो पति की आज्ञा का पालन करती हो, वह स्त्री ही पतिव्रता होती है। जब स्वामी कहते हैं यह कार्य करो, तब वह शीघ्र उत्तर देती है। जो आज्ञानाथ पति द्वारा बुलाने पर सभी कार्य छोड़कर तुरंत उनके पास दौड़ी चली आती है और पूछती है, हे प्राणनाथ, किस लिए दासी को बुलाया है? मुझे सेवा का आदेश देकर अपने कृपा प्रसाद की भागिनी बनाइए। पतिव्रता स्त्री को देखकर यमदूत भाग जाते हैं। सूर्यदेव भी पतिव्रता नारी के तेज से संतप्त हो जाते हैं और अग्निदेव भी उसके तेज की आंच से जलने लगते हैं। संसार में वह माता धन्य है, वह पिता धन्य है और वह पति भी धन्य है जिनके घर में पतिव्रता स्त्री शोभा पाती है। पतिव्रता नारी को कष्ट देने वालों को नरक में ही जाना पड़ता है। सूर्यदेव भी डरते डरते अपनी किरणों से पतिव्रता को स्पर्श करते हैं। चंद्रमा स्वयं को पवित्र करने के लिए पतिव्रता को स्पर्श करते हैं। पतिव्रता जिस घर में अपने पैर रखती है वहां के सभी पापों का नाश हो जाता है। बुरी शक्तियां उस घर को छोड़कर भाग जाती है। लेकिन Skand Puran के अनुसार जो पापी पुरुष पतिव्रता नारी को स्पर्श करता है अथवा उसका सेवन करने की चेष्टा करता है, वह भयंकर रोगों से पीड़ित हो जाता है। पतिव्रता स्त्री को केवल मन में ही स्पर्श की कामना करने वाला पुरुष भी दरिद्री बन जाता है। जो पति अन्य स्त्रियों में रत होकर पतिव्रता को कष्ट देता है, वह हजारों वर्ष तक नरक में यातनाएं भोगता है। इसी के साथ ही जिस पुरुष ने विवाह से पूर्व अन्य स्त्रियों का सेवन किया हो और एक पतिव्रता नारी से विवाह किया हो, वह पापी पुरुष अपनी पत्नी को स्पर्श करने मात्र से ही उसके पुण्य कर्म नष्ट हो जाएंगे। वह दुराचारी नरक में ही जाता है। किंतु किंतु यदि वह पुरुष ये एक उपाय कर ले तो वह अपनी पतिव्रता पत्नी का स्पर्श कर सकता है। आइए आपको सुनाते हैं Skand Puran की कथा।
मथुरापुरी में दाशार्ह नाम से विख्यात राजा हो गए, जो यदुकुल में श्रेष्ठ, बुद्धिमान, अति उत्साही और महाबलवान थे। वे उदार, तरुण तथा शुभ लक्षणों से युक्त थे। उन्होंने काशीराज की पुत्री कलावती के साथ विवाह किया था। विवाह के पश्चात घर पर आने पर रात्रि में पलंग पर बैठी हुई उस पत्नी को राजा ने अपने पास बुलाया। पति के बुलाने पर भी वह उनके समीप नहीं गई। तब राजा बलपूर्वक अपनी पत्नी को शैया पर ले जाने के लिए उठे। यह देखकर रानी ने कहा, हे महाराज, मैं कारण का ज्ञान रखने वाली, व्रतों में तत्पर पतिव्रता नारी हूँ, मेरा स्पर्श न कीजिए। आप तो धर्म अधर्म को जानते हैं, अतः मेरे ऊपर बल का प्रयोग न कीजिए। पति पत्नी में प्रेम पूर्वक जो समागम होता है वही दूसरे की प्रसन्नता को बढ़ाने वाला है। बलपूर्वक स्त्रियों का स्पर्श करने से पुरुष पाप के भागीदार बन जाते हैं। जो स्त्री प्रेम न करती हो, गर्भवती हो अथवा किसी व्रत का पालन करने वाली हो, जो रजस्वला हो और संभोग करने की इच्छा न करने वाली हो, ऐसी स्त्री के साथ पुरुष को बलपूर्वक समागम की इच्छा नहीं रखनी चाहिए। रानी के इस तरह कहने पर भी राजा नहीं माना और रानी को स्पर्श करने लगा। रानी को स्पर्श करते ही राजा का अंग जलने लगा और उसने तुरंत ही रानी को छोड़ दिया। राजा ने कहा, हे प्रिय, ये तो बड़े आश्चर्य की बात है कि तुम्हारा यू कोमल शरीर मेरे स्पर्श करते ही अग्नि के समान तप्त कैसे हो गया। तब रानी ने कहा, हे नाथ, मैं पतिव्रता हूँ, मेरा ये शरीर निष्पाप है, इसमें कोई विकार नहीं है। पापी लोग मेरे शरीर का स्पर्श नहीं कर सकते और आपने तो स्वभाव से ही मदिरा पान करने वाली कुलटाओं का और वैश्याओं का सेवन किया है। आप मेरा स्पर्श नहीं कर पाएंगे। आप शिव जी के पंचाक्षर मंत्र का जाप करें और पाप मुक्त होकर ही मेरा स्पर्श करें। इस प्रकार से कहने पर राजा और रानी मुनि गर्ग के पास गए और वहां उन्होंने मुनि गर्ग से शिव जी के पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय की दीक्षा ली और यमुना के तट पर बैठकर उसका जाप किया। ऐसा करने से राजा के शरीर से करोड़ों पाप कौवे की भांति निकल गए और फिर उसने रानी को स्पर्श किया। तो दोस्तों, इस प्रकार से पतिव्रता पत्नी का समागम करने से पूर्व मनुष्य को शिवजी के इस मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो Like करें, Comment में हर हर महादेव अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।